नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों 1 अप्रैल 2021 से इनकम टैक्स और Saving Schemes से जुड़े बहुत मेजर कुछ चेंजेस होने वाले हैं, जिसका इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे। PPF, KVP, Sukanya Samridhi Account ऐसे अकाउंट से भी जुड़े हुए कुछ चेंजेस हैं, इनकम टैक्स से जुड़े हुए चेंजेस हैं, पोस्ट ऑफिस में आए हैं कुछ बदलाव, जिन सारी चीज़ों को डिटेल में आज इस वीडियो में हम जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे हिंदुस्तान में एक आम धारणा है लोगों में कि बहुत बड़ी-बड़ी रकम की ट्रांजैक्शंस जो होती हैं उसकी डिटेल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जाती है। जैसे कि 10 लाख से ऊपर की अगर आपने एफडी करवाई है तो उसकी डिटेल जाती है, 1 लाख से ज़्यादा की अगर क्रेडिट कार्ड की लिमिट को आपने यूज़ किया है तब उसकी भी डिटेल डिपार्टमेंट को जाती है। ये धारणा सही भी है और कुछ हद तक गलत भी है। हालांकि सिर्फ ऐसा नहीं होता कि सिर्फ इतनी बड़ी एंट्रीज की डिटेल ही जाती हो डिपार्टमेंट को। डिपार्टमेंट को कोई भी सस्पिशियस जो अगर एक्टिविटी लगती है, कोई सस्पिशियस ट्रांजैक्शन बैंक को लगती है तो वो भी डिटेल्स ज़रूर डिपार्टमेंट के पास जाती है। लेकिन अब जो बड़ा बदलाव किया गया है वो ये है कि कोई भी ट्रांजैक्शन जो बैंकिंग से जुड़ी है उसकी डिटेल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास जाएगी। आपने बैंक से कोई मैटर नहीं कितना ब्याज लिया है, चाहे वो ब्याज 10 रुपये है या 10 लाख रुपए है, चाहे वो एफडी 50,000 की है या वो एफडी 40 लाख रुपए की है, किसी भी स्कीम में आपने इन्वेस्ट किया हो, बैंक में किया हो या पोस्ट ऑफिस में किया हो, प्राइवेट बैंक हो, नेशनलाइज्ड बैंक हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हर ट्रांजैक्शन की डिटेल, हर कमाए हुए इंटरेस्ट अमाउंट की डिटेल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जाना मैंडेटरी कर दिया गया है। ये बैंक और पोस्ट ऑफिस की जिम्मेदारी बना दी गई है कि पूरी डिटेल कस्टमर की, उसकी ट्रांजैक्शंस की डिपार्टमेंट के पास जाएंगी। यही नहीं, अगर कोई प्राइवेट बॉडी है जैसे कोई एलआईसी है या फिर और कोई private non banking financial institutions हैं, उनसे भी अगर आपको कोई इंटरेस्ट अर्निंग है, कोई आपको कमीशन अर्निंग है, किसी भी तरह से अगर वो आपको कोई पैसा दे रहे हैं, उसकी डिटेल वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ज़रूर देंगे। बात अभी भी यहाँ ख़त्म नहीं होती। कोई भी डिविडेंड, पहले हुआ करता था कि हैवी अमाउंट ऑफ डिविडेंड जो शेयर मार्केट में आप अर्न करते हैं उसी की डिटेल्स इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जाती थी, लेकिन अब each and every amount of dividend will be told to income tax department. तो जाहिर है कि शेयर्स और म्यूचुअल फंड्स के अंदर जितनी भी आपकी इनकम है, चाहे वो शॉर्ट टर्म है चाहे वो लॉन्ग टर्म है, वो डिटेल्स भी डिपार्टमेंट को जाएंगी। और हर किस्म का, चाहे वो प्रॉपर्टी से जुड़ा हो, चाहे वो शेयर से जुड़ा हो, किसी कैपिटल एसेट से जुड़ा हो, किसी भी किस्म का आपको कोई कैपिटल गेन हुआ है उसकी डिटेल्स भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास अब जाएंगी। यहाँ खास तौर पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अमाउंट कोई भी है, छोटी या बड़ी अमाउंट, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हर अमाउंट का डिटेल डिपार्टमेंट को जाएगा। जब इतना सारा डिटेल डिपार्टमेंट के पास ऑलरेडी चला गया है तो किसी भी तरह की इनकम को हाइड करना, उसे छुपाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब ये डिटेल जब जाएगी, इसके साथ साथ एक और मेजर चेंज किया गया है इनकम टैक्स की रिटर्न फाइलिंग्स के अंदर। पहले क्या होता था कि इनकम टैक्स की रिटर्न्स फाइल करते समय सेल्फ डिक्लेरेशन के तौर पर हम डिपार्टमेंट को बताते थे कि हमारी फलां जगह से इतनी सैलरी है, इतनी हमें इंटरेस्ट इनकम है, यहाँ से हमें बिजनेस इनकम है, यहाँ से हमें रेंटल इनकम है। ये सभी डिटेल्स हम फॉर्म में फिल करते थे, रिटर्न में अपने फिल करते थे और रिटर्न फाइल कर देते थे। अगर केस स्क्रूटनी में लगता तो उसकी छानबीन की जाती है, अदरवाइज जो आपने कह दिया, जो आपने रिटर्न्स के अंदर बता दिया, उसे सच मानकर आपकी रिटर्न को एक्सेप्ट कर लिया जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। पहले तो आपको याद होगा कि फेसलेस रिटर्न्स अब लाई जा रही हैं, जिसके ऊपर सेपरेट वीडियो हमने डाला हुआ है। वीडियो का लिंक आपको यहाँ कार्ड पर और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फेसलेस रिटर्न्स के कारण भी इनकम टैक्स पेयर्स को अब इनकम टैक्स की चोरी करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब जब आप इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करने लगेंगे तब ऑलरेडी आपके सामने पोर्टल के ऊपर आपकी सारी डिटेल्स वहां पर शो कर रही होंगी, यानी जहां से किसी बैंक से, किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से आपको इंटरेस्ट इनकम हुई है, कोई डिविडेंड इनकम हुई है, कोई आपको शेयर्स में शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है, कोई और आपको कैपिटल गेन हुआ है, किसी भी किस्म की आपको जो इनकम है वो ऑलरेडी वहां पर शो कर रही होगी। आप उसको मॉडिफाई करके बढ़ा तो पाएंगे लेकिन घटा नहीं पाएंगे। इसी तरह से कोई भी टीडीएस अगर आपका कटा है कहीं पर, कोई आपने इनकम टैक्स पे किया है, सब डिटेल्स ऑलरेडी आपको रिफ्लेक्ट होंगी जब आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने लगेंगे। इस तरह से इनकम टैक्स की चोरी पर लगाम लगना काफी हद तक तय है। दोस्तों ये तो हुए दो चेंजेस के, एक तो पूरी डिटेल्स जाएंगी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, दूसरे इनकम टैक्स की रिटर्न्स फाइल करते समय ऑलरेडी आपके सामने काफी कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा होगा जिसे आप मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे। तीसरा जो बड़ा चेंज है वो है टीडीएस को लेकर। टीडीएस पहले 10% करता था। आमतौर पर जो जनता का मेन कंसर्न रहता है टीडीएस जो इंटरेस्ट पर काटता है बैंक, बैंक पहले 10% टीडीएस काटा करता था। इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर काफी लोग इसको सही से कैलकुलेट नहीं कर पाए क्योंकि उन्हें जानकारी नहीं थी कि 7.5% कोरोना वायरस की वजह से इस साल टीडीएस कट रहा है उनका। तो ये जो 7.5% था ये सिर्फ एक साल के लिए था। 1 अप्रैल 2021 के बाद फिर से 10% टीडीएस इंटरेस्ट पर कटने लगेगा। और जो जहां पर टीडीएस के थ्रेशोल्ड्स को बढ़ाया गया था या फिर टीडीएस के रेट्स को घटाया गया था वो सिर्फ फाइनेंशियल ईयर 2019-20 के लिए एप्लीकेबल था। अब 1 अप्रैल 2021 से एक्चुअल में वही परिस्थिति आ जाएगी जो कोरोना वायरस आने से पहले फाइनेंशियल ईयर के अंदर हुआ करती थी। सभी वही रेट्स, वही थ्रेशोल्ड्स एप्लीकेबल रहेंगे। दोस्तों टीडीएस को लेकर एक नया क्लॉज ऐड किया गया है इनकम टैक्स के अंदर 206AB एंड 206 CCA।
जिन लोगों ने Income Tax की रिटर्न्स फाइल नहीं की हैं, जो रेगुलरली करते नहीं हैं या किसी एक पर्टिकुलर साल में नहीं की है, उनका टीडीएस और टीसीएस दोनों पहले के मुकाबले ज्यादा हायर रेट्स पर अब डिडक्ट किए जाएंगे। दोस्तों, एक और बदलाव जो PPF को लेकर किया गया है कि PPF account अब आप पैन नंबर के बिना नहीं खोल पाएंगे। पहले एक लिमिटेड अमाउंट तक पैन नंबर के बिना भी आप PPF account खोल सकते थे, लेकिन अब PPF account के लिए या तो आप पैन नंबर दीजिए या फिर फॉर्म 60 दीजिए, दोनों में से एक देना मैंडेटरी कर दिया गया है। PPF के अंदर अब नॉमिनेशन को कंपलसरी कर दिया गया है। पहले नॉमिनेशन कंपलसरी नहीं होती थी, लेकिन अब कंपलसरी मैंडेटरी कर दी गई है। नॉमिनी की गिनती भी बढ़ा दी गई है। पहले सिर्फ दो नॉमिनी बनाए जा सकते थे, अब आप चाहें अगर तो चार नॉमिनी बना सकते हैं। नॉमिनी अब आप एनआरआई को भी बना सकते हैं। हालांकि इसके लिए पहले थोड़ी पेपर फॉर्मेलिटीज ज्यादा हुआ करती थी, लेकिन अब इसे काफी सिंप्लीफाई कर दिया गया है। एनआरआई नॉमिनी बना सकते हैं, चार बना सकते हैं और नॉमिनेशन करना जरूरी है। PPF की मैच्योरिटी के रिगार्डिंग एक रूल चेंज किया गया है कि PPF की मैच्योरिटी अमाउंट लेने के लिए आपको लाइफ सर्टिफिकेट यानी कि पर्सन जो PPF account होल्डर है उसके जिंदा रहने का प्रमाण पत्र वो जरूर पेश करना होगा, तभी PPF account की अमाउंट आपके सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफर की जाएगी। दोस्तों, अगला जो बड़ा चेंज है वो है पोस्ट ऑफिस को लेकर। पोस्ट ऑफिस में कैश deposit करवाते समय, कैश निकालते समय, कोई भी ट्रांजैक्शन, चाहे आप चेक से कर रहे हैं चाहे आप कैश से कर रहे हैं, हर ट्रांजैक्शन के ऊपर लगभग एक मिनिमम ट्रांजैक्शंस को छोड़ करके, दो चार ट्रांजैक्शंस को छोड़ करके हर ट्रांजैक्शन के ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर एक वीडियो हमने एक हफ्ता पहले ही पोस्ट किया है, उसका लिंक आपको यहाँ कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो को जरूर देखें, पूरी डिटेल्स आपको उसके अंदर नए रेट्स की मिल जाएंगी। अगला जो बड़ा चेंज है वो PF को लेकर है। PF में भी अगर आप ढाई लाख से ऊपर deposit करवाते हैं, जो वॉलंटरी deposit है, तो आपको उसकी इंटरेस्ट अर्निंग के ऊपर टैक्स देना होगा। इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो हमारा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये चीज भी 1 अप्रैल 2021 से एप्लीकेबल रहेगी। दोस्तों, जिन लोगों ने अफोर्डेबल हाउस का प्लान बनाया था 2019-20 के अंदर, उनके लिए खुशखबरी है कि जो अफोर्डेबल हाउसिंग का टैक्स हॉलिडे अनाउंस किया गया था फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से, उसे एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। टैक्स हॉलिडे का भाव यहाँ कोई हॉलिडे नहीं है, टैक्स हॉलिडे का भाव है कि एक साल तक उस टैक्स की एग्जेम्पशन को बढ़ाया गया है। जो अफोर्डेबल हाउस के लिए आप लोगों ने किसी ने लोन लिया होगा तो उस पर जो एडिशनल 1.5 लाख यानी 1.5 लाख रुपए की डिडक्शन मिलती है, उस डिडक्शन को 31 मार्च 2022 तक लिए गए लोन्स के लिए भी आगे अप्रूव कर दिया गया है। अगला जो बड़ा चेंज है वो PPF, केवीपी, एनएससी जैसी स्कीम्स के लिए है, और लेकिन ये सिर्फ जीडीएस पोस्ट ऑफिस के अंदर एप्लीकेबल रहेगा। जीडीएस यानी कि ग्रामीण डाक सेवा। ग्रामीण डाक सेवा पोस्ट ऑफिस की जो ब्रांचेज हैं उनमें पहले लिमिट हुआ करती थी कि पच्चीस हजार रुपए आप एक महीने के अंदर deposit कर सकते हैं PPF में, केवीपी में या एनएससी में। उससे ज्यादा कैश deposit आप पच्चीस हजार रुपए नहीं कर सकते थे। लेकिन अब इस पच्चीस हज़ार की लिमिट को बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया गया है। जो ब्रांचेस जीडीएस नहीं है, यानी चाहे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की ब्रांच हो या Post office की शहरी ब्रांच हो, वहाँ ये रूल पहले भी नहीं था, उसका अभी इससे कोई लेना देना नहीं है। जो सिर्फ जीडीएस ब्रांचेस हैं उन्हीं के साथ, और वो भी कैश एंट्री के साथ, ये पच्चीस हज़ार की लिमिट को बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया गया है। दोस्तों ये थी जानकारी जो हमारे पास थी एक अप्रैल 2021 में जो मेजर चेंजेस आने वाले हैं। Post office में जो चेंजेस हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि रेट्स इस कदर बढ़ाए जा रहे हैं हर ट्रांजैक्शन के, और बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स को इंट्रोड्यूस करने की तरफ ये एक पहला कदम है। दोस्तों आपकी वीडियो के बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.